गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल virtuous में। मैं Dhruva Dhankher, former SBI PO। आज आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट सेशन लेकर आया हूँ regarding IBPS clerk main strategy. अब एग्ज़ाम तक जो समय बचा है उसका कैसे एफिशिएंटली यूज़ किया जाए, कैसे ये टाइम प्रिपरेशन के लिए मैक्सिमाइज किया जाए, सही तरीका क्या है इसे इस्तेमाल करने का और किन किन चीज़ों पे हमें एग्ज़ाम के लिए ध्यान देने की ज़रूरत है, ये सारी बातें मैं यहाँ पर करूँगा। अब ऑलरेडी IBPS clerk pre का रिजल्ट आ चुका है, आप लोगों का पूरा फोकस अब क्लर्क मेंस पे है। तो काफ़ी लोगों के कमेंट्स आए कि सर क्लर्क मेंस की एक छोटा सा स्ट्रैटेजी वीडियो ज़रूर बनाइए और हमें बताइए कि बाकी बचे हुए दिन का कैसे यूज़ किया जाए, कैसे हम मेंस के लिए प्रिपेयर करें। अब देखिए यहाँ पर मैं जो जो चीज़ें बताने वाला हूँ ऑलरेडी आप लोगों को पता है, पर यार आ, इंसान की प्रवृत्ति कैसे रहती है, एक मेंटेलिटी ऐसे रहती है, जब तक कोई दूसरा स्पेशली जिनसे वो गाइडेंस लेते आ रहे हैं वो जब तक वही बात अपने मुंह से ना बताए तब तक मज़ा नहीं आता, तब तक वो असर नहीं आता। तो मैंने सोचा क्यों ना जो बातें आपको ऑलरेडी पता है मैं फिर से आपको रिमाइंड करवा देता हूँ, सारी चीज़ें एकदम क्लैरिटी के साथ एक्सप्लेन कर देता हूँ, जिससे कि आप तैयारी अच्छे से कर सकें, फोकस तरीके से, सिस्टमैटिक तरीके से प्रिपरेशन कर सकें। तो चलिए लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले एक बार पेपर के पैटर्न के बारे में बात कर लेते हैं फटाफट से, ठीक है। पेपर के पैटर्न के बारे में एक बार जल्दी से बात कर लेते हैं। जैसे कि आप लोगों को पता है सेक्शनल टाइम रहेगा। हाँ जी, सेक्शनल टाइम आप लोगों का यहाँ पर है, सब्जेक्ट्स हैं, ये रहे चार सब्जेक्ट्स। क्या क्या क्वेश्चन है, क्या क्या मार्क्स है, क्या क्या टाइमिंग्स है, एक बार देख लेते हैं जल्दी जल्दी फटाफट फटाफट इस पे क्लैरिटी ले लेते हैं फटाफट फटाफट। तो Reasoning के आपके 50 क्वेश्चंस, 60 मार्क्स, टाइम है 45 मिनट। हाँ जी, 50 50 ये आपके 45, देन 40 40 और टाइम इसका है 35 मिनट्स, और जनरल अवेयरनेस का 50 50 और ये आपको समय मिलेगा कितना, 35 मिनट्स का। हाँ जी, तो टोटल आपका कितना आ रहा है, 200 मार्क्स का आपका टोटल है। ये आपका पेपर का पैटर्न है। अब यार पेपर का पैटर्न एक बार देखें तो एक चीज़ तो क्लियर है कि क्वांट्स और Reasoning का लेवल कुछ ज़्यादा खास रहने वाला। अब आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो अभी तक पीओ मेंस के लिए प्रिपरेशन कर रहे थे। काफ़ी लोगों ने आरआरबी पीओ मेंस का एग्जाम दिया, काफ़ी लोगों ने IBPS PO, SBI PO का, तो उसी मोड में थे। अब इससे इन्हें क्लर्क मेंस के मोड में शिफ्ट होना है, चाहे आरआरबी क्लर्क मेंस के लिए रहे चाहे IBPS clerk mains में। तो सर क्या क्या जो सटल चेंजेस हैं वो करने की ज़रूरत है, क्या प्रिपरेशन, कोई बहुत ज़्यादा चेंजेस का रिक्वायरमेंट नहीं है। जो आपका रूटीन चल रहा है उसको सबसे पहले अच्छे से फॉलो कीजिए।
जो लेवल ऑफ क्वेश्चंस हैं IBPS CLERK MAINS में in comparison to IBPS PO mains या SBI PO mains for obvious reasons easier level पे रहेंगे। और टू बी प्रिसाइज मैं आपको पिछले साल का एक छोटा सा आइडिया देता हूँ, जैसे कि क्योंकि मैं आप लोगों को Reasoning पढ़ाता हूँ तो इसका एक छोटा सा मैं एग्जांपल देता हूँ जिससे कि आपको और क्लैरिटी मिले कि आसान मतलब सर क्या आसान, कितना आसान। लास्ट ईयर का अगर आप पेपर देखें ना तो मेरे बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे थे जिन्होंने 25 से 30 क्वेश्चंस तक का अटेम्प्ट किया था, 25 से 30 क्वेश्चंस का अटेम्प्ट किया था, जिसमें बहुत सारे क्वेश्चन मिसलिनियस से थे, ऐसे थे कि जो एक, एक पजल या दो पजल मुश्किल से बना पाए, पर मिसलिनियस में सारे जो जो थे वो आराम से इन्होंने सॉल्व कर लिए थे, जिसके कारण बढ़िया सिक्योर कर लिया। अब मैं बताता हूँ मिसलिनियस में क्या क्या था। कोडेड डायरेक्शन पूछा गया था, 5 मार्क्स का सेट था ये, 5 question, 1 question each. Then आपके पास और क्या था, नंबर सीरीज थी, वो जो आज ही हमने क्लास में सॉल्व की थी ना रिजल्टेंट वाली, वो नंबर सीरीज थी, कंडीशन बेस्ड वाली, 5 क्वेश्चंस इस पे थे। देन सिलोजिज्म के बहुत ही ईजी 5 क्वेश्चंस थे स्टैंडर्ड फॉर्मेट पे, हमने तो बहुत अच्छे फॉर्मेट पे कर रखा है, स्टैंडर्ड फॉर्मेट पे 5 क्वेश्चन, ठीक है। देन इसके अलावा uh, और क्या क्या था, let me see, data sufficiency, हाँ जी, डीएस से आपके 5 क्वेश्चंस पूछे गए थे, हाँ जी। और कोडिंग डिकोडिंग पे आपसे पूछा गया था, 5 क्वेश्चंस का ये सेट था, कोडिंग डिकोडिंग के 5 क्वेश्चंस यहाँ से थे। यार अगर आप चेक करें 1 2 3 4 5, 25 क्वेश्चंस तो यार यहीं से बन जाते, 25 क्वेश्चंस तो आपके सीधे सीधे यहीं से बन जाते हैं। अब बाकी जो 25 क्वेश्चंस थे उसमें शायद तक 5 पजल्स के सेट आपको देखने को मिले थे, 5 पजल्स के सेट थे। इन 5 में से जो 2 पजल के सेट थे वो डुएबल थे, बहुत ही आराम से, कितने टाइम में सर, 5 मिनट के अंदर आप बना सकते थे, विद इन 5 मिनट्स में इनको सिक्योर कर सकते थे। ये 2 पजल के सेट लगाए, हमने क्या किया, मिसलेनियस के सारे अटेम्प्ट कर लिए, चलो सारे भी नहीं कहे, 2-3 छोड़ भी दिए तो भी बहुत बढ़िया अटेम्प्ट बन जाता है एक्यूरेसी के साथ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इससे काफ़ी सिमिलर आपको स्ट्रक्चर आपके पेपर में भी देखने को मिलेगा। तो पेपर का लेवल कुछ खास नहीं रहने वाला, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं रहेगा। अब सर इसकी प्रिपरेशन कैसे करें, ये तो आपने बता दिया। अब क्वांट्स इंग्लिश जनरल अवेयरनेस का क्या, यार क्वांट्स भी काफ़ी सिमिलर था अगर आप क्वांट्स का देखें तो। क्वांट्स में लास्ट ईयर हम बात करें, 5 क्वेश्चन बहुत ही सिंपल अप्रॉक्सीमेशन से थे और आपसे 4 डीआई पूछी गई थी। चारों डीआई ऐसी थी कि उसमें कुछ कुछ क्वेश्चन सॉल्व हो रहे थे, सारे तो नहीं हो रहे, कुछ ट्रिकी थे और कुछ सिंपल थे। तो ऐसा नहीं था कि पूरा पजल ही सॉल्व हो रहा है या पूरा पजल ही सॉल्व नहीं हो रहा, ऐसा नहीं हो रहा था स्टूडेंट्स के साथ। कुछ क्वेश्चंस आराम से बन रहे थे, वो वो करते गए वो लोग। और 4 डीआई थे, चारों डीआई में थोड़े थोड़े क्वेश्चंस बन के अच्छा एक्यूमुलेशन हो रहा था। साथ ही साथ 5 क्वेश्चंस डेटा सफिशिएंसी से थे, वो बनाए जा सकते थे आराम से, आ, उनमें इतनी तकलीफ नहीं हो रही थी। और बाकी बचे हुए मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन जो अराउंड अबाउट 20 क्वेश्चंस का वेटेज अर्थमेटिक्स से था, तो 50 में से आप मानिए 25 क्वेश्चंस के अराउंड अटेम्प्ट हो रहे थे।
ठीक है। जनरल अवेयरनेस की बात करें तो जनरल अवेयरनेस का ऐसा था कि 50 में से 30 से प्लस अटेम्प्ट करने वाले काफ़ी स्टूडेंट्स मुझे देखने को मिले। कईयों ने 30 किए, कईयों ने 35, 32, 33। डायरेक्ट क्वेश्चंस थे, ऐसा नहीं कि बिना पढ़े गए फिर भी सिक्योर कर पा रहे, नहीं, अगर आपने ठीक ठाक तैयारी की है तो कोई डिटेल में नहीं पूछ रखा था और डायरेक्ट क्वेश्चंस थे और 30 से प्लस अटेम्प्ट हो रहा था, तो इसमें कोई मुश्किल नहीं थी। इंग्लिश आपका स्टैंडर्ड लेवल था, स्टैंडर्ड लेवल था, 40 क्वेश्चंस थे जिसमें से बीस एक मार्क्स के अराउंड, 20 क्वेश्चंस के अराउंड आप सही कर सकते थे, 20 क्वेश्चंस का अच्छे से अटेम्प्ट कर सकते थे, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं, ठीक है। अब अगर कट ऑफ की बात करें तो लास्ट ईयर तो यार आ, इस साल के कंपैरिजन में वैकेंसीज काफ़ी ज़्यादा थी। इस साल तो ऑलमोस्ट अगर सारी रिपोर्ट वगैरह होने के बाद पिछले साल के आप मान सकते हैं फिफ्टी परसेंट के अराउंड ही वैकेंसी रहेगी, तो ये एक थोड़ा सा फैक्टर रहेगा, तो हमें पेपर में थोड़ा सा अच्छे से परफॉर्म करने की ज़रूरत है। लास्ट ईयर की अगर हम बात करें, क्योंकि स्टेट वाइज रहता है, तो रेंज थी आप लोगों की 35 से लेके 48 पॉइंट समथिंग की। This is out of hundred. अब पेपर आपका 200 में से है, तो आप मान सकते हैं 70 से लेके 96 पॉइंट समथिंग थे, जिसमें मोस्ट ऑफ द स्टेट्स आपके नाइन्टी टू मार्क्स के अराउंड का आप मान सकते हैं। 92 मोस्ट ऑफ द स्टेट 90 या 92 मार्क्स के अराउंड का रहता था। और वो पेपर का लेवल ऐसा था कि उसमें 92 मार्क्स लाना कोई इतना डिफिकल्ट नहीं था, लाए जा सकते थे आराम से। पर इस बार थोड़ा सा चैलेंज पेपर के लेवल में के टर्म्स में नहीं होना चाहिए, मुझे नहीं लगता पेपर के लेवल के टर्म्स में आपको चैलेंज मिलेगा। चैलेंज मिलेगा कि सर इस बार नंबर ऑफ वैकेंसी थोड़ी कम है, तो इतनी लीनियंसी नहीं मिलेगी कि ठीक ठाक पेपर देने से भी क्लियर हो जाए। पेपर तो अच्छे से निकालना ही पड़ेगा क्योंकि वैकेंसीज ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट रिड्यूस्ड है। पर यार पेपर का लेवल ऐसा सच रहेगा कि हम ऑलरेडी पीओ मेंस के लिए इतने बढ़िया लेवल की प्रिपरेशन कर चुके हैं ना, इतने अच्छे लेवल पे कर चुके हैं कि अब क्लर्क मेंस के लिए जब हम प्रैक्टिस करेंगे ना, बहुत मजा आने वाला है। ऐसे ऐसे पेपर में आपको देखेंगे आप क्वेश्चंस बहुत आराम से बनेंगे आप लोगों से। अब इसकी प्रिपरेशन कैसे की जाए, ये सारी तो बात कर ली कि सर लेवल क्या था, कट ऑफ्स क्या थी, पैटर्न क्या है, ये सारी बातें आपने कर ली है, ठीक है। अब सर ये बचे हुए जो 20 दिन आपके, 6 तारीख ऑलरेडी हो चुकी है, 28 को आपका एग्जाम है, 7 से गिने, 7 से 27, 20 डेज के लगभग का है। सर इस 20 डेज में क्या किया जा सकता है, सबसे पहले तो ये सुन लो। अगर किसी को ऐसा लगता है कि सर अब इस 20 दिन में ही पढ़ के सिर्फ मैं मेंस क्लियर कर लूँ, नॉट पॉसिबल, कोई चांस नहीं। सिर्फ 20 दिन पढ़ के किसी का भी मेंस क्लियर नहीं होता। ये उन लोगों के लिए है जो पहले से मेहनत करते आ रहे हैं, पहले से प्रिपरेशन चल रही है और अब उनका जो नेक्स्ट टारगेट है वो क्लर्क मेंस का है, उन लोगों के लिए, ठीक है। इतना तो लॉजिकली आप लोग भी डिड्यूस कर सकते हो, ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है। अब सर इस 20 दिन में क्या-क्या बातें करनी है, क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना है, वो एक मिनट के लिए सुन लीजिए। सबसे पहले मैं मॉक टेस्ट के बारे में बात कर लेता हूँ यार, कि सर कितने मॉक टेस्ट दें, रोजाना एक मॉक टेस्ट दें क्या? ये सब मत कीजिएगा यार, रोजाना मॉक टेस्ट देने की कोई ज़रूरत नहीं। पेपर से पहले मेरा सजेशन है कि 3 से 4 मॉक्स देने, लाइव मॉक्स। पेपर से पहले पहले 3 से 4 मॉक्स का मेरा सजेशन मान लीजिएगा, और तरीके से मॉक दीजिएगा सबमिट करके, और ये सब नाटक मत कीजिएगा, ये सब नहीं चलेगा।
तरीके से देना है, लाइव मॉक्स देने हैं, मॉक्स देने के बाद एनालिसिस करना है पूरा तरीके से, तो पूरा टाइम आपका अच्छा खासा टाइम निकल जाएगा। जैसे कि ये पूरा पेपर आपका कितना रहता है, दो घंटे चालीस मिनट का है शायद, दो घंटे चालीस मिनट का तो पेपर पेपर है। फिर उसके बाद एनालिसिस वेनालिसिस करते करते मान के चलिए आपके पाँच एक घंटे, पाँच एक घंटे तो फाइव आवर्स के लगभग तो आपके एनालिसिस प्लस पेपर देने में निकल जाएंगे एक दिन में, जब भी आप पेपर दे, जब भी आप मॉक देंगे। तीन से चार मॉक्स देने के लिए मैं बोल रहा हूँ, चार नहीं दे पाए कोई बात नहीं, तीन मॉक्स जरूर दीजिएगा। उसका अच्छे से एनालिसिस कीजिएगा, जो भी आपके पास टेस्ट सीरीज है उससे देखिएगा। अब एक सजेशन मैं और दूंगा, पेपर में जाने से पहले प्रीवियस ईयर पेपर जरूर लगा के जाइएगा, मतलब आखिरी दो साल के 2019 और 2018 का पेपर जरूर लगा के जाइएगा IBPS CLERK MAINS का। IBPS CLERK MAINS का पेपर जरूर सॉल्व करके जाइएगा 2018 2019 का। एक बेसिक आइडिया लगेगा कि यार किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, क्या लेवल रहता है, ये सारी चीज़ों का आइडिया थोड़ा लग जाता है, एक बढ़िया प्रैक्टिस भी हो जाएगी, ठीक है। तो ये दो चीज़ें आपको मॉक टेस्ट और प्रीवियस ईयर पेपर के सेंस में। अब सर बाकी क्लासेस के टर्म्स में, बाकी रेगुलर रूटीन के टर्म्स में क्या चेंजेस है, कोई बड़ा चेंज नहीं करना। जो पीओ मेंस के लिए जो रूटीन चल रहा था, जनरल अवेयरनेस जो पढ़ रहे थे, बैंकिंग अवेयरनेस जो पढ़ रहे थे, इंग्लिश के लिए जो लगा रहे थे, वही लगाइए, बट अब लेवल में थोड़ा सा डिफरेंस आ जाए। क्या क्या चीज़ें हैं, सबसे पहले Quants और Reasoning के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि इस चैनल पे हम आपको Quants और Reasoning के लिए प्रिपरेशन करवा। Quants की क्लासेस लाइव जो सेशंस चल रहे हैं वो रेगुलरली अटेंड करने हैं, मंडे टू सैटरडे रहते हैं। कल संडे है, संडे को ऑफ रहेगा, संडे को मैं सजेस्ट करूंगा कि मॉक दे लो यार, संडे को यूज कर लो एज ए मॉक वाला दिन, ठीक है। मॉक दे लीजिएगा उस दिन, बढ़िया मजा आ जाएगा। लाइव सेशन अटेंड करना है, अभी सिक्स फिफ्टीन पी एम पे आपका लाइव सेशन हुआ है, ठीक है, Quants का। और Reasoning का टाइमिंग रहता है आपका सुबह साढ़े ग्यारह बजे। अब ये मैं बता देता हूँ, कल मत आ जाइएगा, कल संडे है, संडे को ऑफ रहता है, मंडे टू सैटरडे। अब क्योंकि पीओ मेंस के सारे एग्जाम्स हो चुके हैं, हमारा पूरा फोकस क्लर्क मेंस लेवल पे ही रहेगा। और उसके लिए आज मैंने क्लास भी ली थी, बीच में रिजल्ट आ गया था तो क्लास पूरी कंप्लीट नहीं कर पाया था मैं, और उसी लेवल पे मैंने करवाया था। ये नंबर सीरीज के जो आप सवाल देख रहे हो ना, रिजल्टेंट वाला जो आया था, वो आज मैंने क्लास में करवाया। जिन जिन बच्चों ने क्लास अटेंड की है कमेंट करके बताइएगा नीचे, करवाया था कि नहीं करवाया था आज। अब ये दोनों क्लासेस तो आपको अटेंड करनी है। इस क्लासेस में सर कितना प्रैक्टिस हो जाएगा हमारा? अब देखो जो रेगुलरली अटेंड कर रहे हैं उनको तो पता ही है, फिर भी जो नहीं रेगुलर है, जो अभी करना चाहते हैं इन बीस दिनों के लिए क्लासेस को, दो सेट्स आपके रहेंगे भाई मिसलिनियस के, दो सेट्स रहेंगे आपके पजल के। दो मिसलिनियस के सेट कराऊंगा, दो पजल के सेट्स कराऊंगा। अब इतने से काम चल जाएगा सर, पूरे दिन में इतनी प्रैक्टिस करें, बाकी पूरे time general awareness, banking awareness ये सब पढ़ते हैं, आरआरबी क्लर्क मेंस वाले कंप्यूटर के भी कर रहे हैं साथ में रिवीजन, चल जाएगा सर? बिल्कुल नहीं चलेगा।
ये तो क्लासेस से प्रैक्टिस करनी है, उसके अलावा जो मॉक जो टेस्ट है, मॉक टेस्ट के दो तरीके होते हैं, एक तो लाइव मॉक्स देखना, दूसरा उसे सबमिट करके प्रैक्टिस करना। जितना यहाँ से निकाला है उतना ही आप मॉक से प्रैक्टिस निकालोगे, उतना ही जो आपने टेस्ट सीरीज परचेस कर रखी है उसमें सबमिट करोगे। जितनी प्रैक्टिस यहाँ से निकली है, दो सेट्स मिसलेनियस के, दो सेट्स के पजल के, समझ रहे हैं? यही क्वांट्स के लिए आप रिपीट करोगे कि जितना सर करवा रहे हैं उतना ही आप मॉक से भी प्रैक्टिस करोगे। अब इसके अलावा भी अगर आपको ऐसे नीड रहती है कि नहीं सर हमारे पास फिर भी टाइम बच रहा है, जनरल अवेयरनेस को हम दे रहे हैं, Current Affairs को दे रहे हैं, उसके बाद भी अगर टाइम बच रहा है तो एक छोटा सा सजेशन सुन लो। क्या सजेशन सर? दो प्लेलिस्ट हमारी बन रही है, उन प्लेलिस्ट में से जाके Reasoning for Mains और Quants For Mains के नाम से है, Quants For Mains और Reasoning For Mains के नाम से है। वहां पर वैसे आपको पीओ लेवल के भी क्वेश्चंस मिलेंगे, पर उसमें यार क्लर्क मेंस वाले, स्पेशली SBI CLERK MAINS के जो क्वेश्चंस मैंने जो सेशंस लिए थे ना, वहां से जाके प्रैक्टिस करना एक बार, मजा आ जाएगा। एक्स्ट्रा प्रैक्टिस की अगर नीड रहे तो SBI CLERK MAINS वाला एक मैंने पेपर से पहले, पेपर से पहले रेगुलर तो था ही, पेपर से पहले दस बारह दिनों का एक क्रैश कोर्स और लिया था, रेगुलर भी लिया था, सिर्फ क्रैश कोर्स नहीं था, रेगुलर भी लिया था, पर एक क्रैश कोर्स भी लिया था Reasoning Quants दोनों के लिए। तो वहां से थोड़ा सा प्रैक्टिस निकाल लीजिएगा अगर जरूरत लगे तो। बाकी जनरल अवेयरनेस की जैसे प्रैक्टिस कर रहे हो करते रहो, बैंकिंग अवेयरनेस की जैसे प्रिपरेशन कर रहे हो करते रहो, कंप्यूटर का जो आरआरबी क्लर्क मेंस में रहता है यहाँ तो नहीं रहता, उसकी भी जारी रखो। अब काफी स्टूडेंट्स के ये भी है कि सर IBPS CLERK MAINS तो है ही देने के लिए, साथ साथ इंटरव्यू भी है, अब कैसे मैनेज करें? अरे मैनेज क्या करना है उसमें, कैसी बातें कर रहे हो यार आप लोग, उसमें मैनेज करने वाली कौन सी चीज है? एक मेरी बात सुनो, इंटरव्यू में किस चीज की जरूरत पड़ती है? चलो ये भी उन स्टूडेंट्स के लिए भी क्वेरी ये क्लियर कर दे, उन स्टूडेंट्स के लिए भी क्वेरी क्लियर कर देते हैं। इंटरव्यू में क्या जरूरत है सर? Current Affairs की। क्या Current Affairs पढ़ नहीं रहे क्या? हाँ भाई, Current Affairs पढ़ नहीं रहे क्या हम? बिल्कुल सर, मेंस के लिए तो पढ़ेंगे, पिछले उल्टा पाँच छह महीने का तो पढ़ेंगे, इंटरव्यू में तो पाँच छह महीने की जरूरत ही नहीं पड़ती, दो तीन महीने से काम चल जाता है। अच्छा जी, और सर क्या जरूरत रहती है इंटरव्यू के लिए? सर बैंकिंग अवेयरनेस की। बैंकिंग अवेयरनेस नहीं पढ़ रहे क्या? बिल्कुल पढ़ रहे हैं सर, जनरल अवेयरनेस में बैंकिंग अवेयरनेस का भी वेटेज रहता है, तो उसके लिए भी बिल्कुल तैयारी चल रही है, ठीक है, ये दोनों कवर। अब सर इंटरव्यू में जो एक्स्ट्रा चीज जो रहती है वो आपका जो एजुकेशनल बैकग्राउंड है उसके लिए प्रिपरेशन करना, तो उसमें कोई बहुत ज्यादा टाइम लगता है, उसके लिए कोई तीन तीन चार चार घंटे थोड़ा ना दोगे, तो बिल्कुल आप लोगों का ये क्या है, बिल्कुल मैनेज हो सकता है। Current Affairs, banking awareness already आपकी मेंस के साथ साथ प्रिपेयर हो रहे हैं, घंटा घंटा भर आप अलग से निकाल देना थोड़ा सा एजुकेशन बैकग्राउंड के लिए, या फिर खुद आप सेल्फ जो प्रैक्टिस करते हो इंटरव्यू देने की खुद के खुद के लिए, जिसका मैंने एक छोटा सा यूनिक सा मेथड बता रखा है, वो आप कर सकते हो बिल्कुल, ठीक है। तो कोई टेंशन की बात नहीं है, ओवरवेलम होने की जरूरत नहीं है। देखो यहाँ पर कौन बच्चे मात खा जाएंगे सर, जो रिजल्ट आ गया सर अब पैनिक मोड में जा चुके हैं, अब मेंस के लिए कुछ अतरंगी चीज की जरूरत पड़ेगी तभी तो मेंस क्लियर होगा, ऐसा कुछ नहीं है।
कंसिस्टेंट रहिए, जैसे प्रिपेयर कर रहे थे प्रिपेयर करते रहिए। दो तीन चीज़ें मैंने आपको सजेस्ट की है, ये सजेशंस लीजिएगा और 28 तारीख तक फॉलो कीजिएगा, देखिए पेपर कितना बढ़िया जाएगा। पेपर बहुत ही अच्छा जाएगा, कोई टेंशन की बात नहीं है। ऑलरेडी हमने पीओ मेंस के कुछ एग्जाम्स दिए, अच्छे गए हैं कुछ लोगों के, <clears throat> कुछ के एक्सपेक्टेड से थोड़े कम रहे, कोई बात नहीं, इनसे सीख मिलेगी हमें और अगला मेंस जब देंगे तो वो गलतियां नहीं दोहराएंगे। बिल्कुल सिंपल है, तो ओवर थिंक नहीं करना है, कीप इट सिंपल और प्रिपरेशन कंटिन्यू रखिए, कंसिस्टेंट रहिए, क्लासेस रेगुलरली लगाइए, प्रैक्टिस रेगुलरली कीजिए और ओवर थिंक मत कीजिए। बस ओवर थिंक ही थोड़ा करने से ही प्रॉब्लम होती है, ओवर थिंक करने की ज़रूरत नहीं है। और क्लासेस थोड़ा सा मैं फिर से रिपीट करूँगा, क्लासेस रेगुलरली अटेंड किया करो। मैं काफ़ी पुराने स्टूडेंट्स को देख रहा हूँ जो जनरल अवेयरनेस में इतना डूब गए थे कि भूल ही गए कि यार क्वांट्स और Reasoning की भी पढ़ाई करनी है। इतना मत डूबिए, अब डूब के थोड़ा सा ऊपर आइए, थोड़ा सा तैरिए, तैर के ऊपर आइए, सतह तक आइए और थोड़ा Quants और Reasoning की भी लाइव क्लासेस लगाइए, क्योंकि अब आप लोगों के लिए क्लर्क मेंस के बिल्कुल स्पेसिफिक कंटेंट रहेगा 28 तारीख तक, क्योंकि और कोई RRB clerk mains, clerk mains के अंदर ही कवर हो जाएगा। और पीओ के लिए अब हमें प्रैक्टिस करवाने की अभी 28 तारीख तक तो जरूरत नहीं, 28 के बाद अपने देखेंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आज के सेशन में फिर इतना ही। Now that's all for today session, take care.